आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप्पन करें, के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे ट्यूशन छात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करें, बहतर आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ऑनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आए अरजित करें, अगर आ दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वैब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं, दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छातर एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे, ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आप को एक वेब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं, प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वैब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं। वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं। इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाइं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाइं देने के लिए किया जा सकता है। संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाषा अध्ययन, आप ले खानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जैसे सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं। शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए। इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पाइमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं। क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं। इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है, अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें, क्या मुझे भुगदान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा, शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्ट करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं यदि आप एक छातर के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे, शिक्षक का पंजी करण कैसे करें, डे मो कैसे प्रापत करें, अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें, पहले इस फॉर को भरेन नियम और शर्थे सुईकार करें रजिश्टा पर क्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूतρ सक्रियन मेल मेल खोले शक्रियल लिंक पर क्लेक करें मैं लोगिन का च्फ़ायन करने के बाद अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉग इन करें, यह आ, गूगल के साथ लॉग इन चुनें, देमो अब तैयार है, अपनी प्रोफाइल सम्पादित करें, यह विडियो देखें, अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं, डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है, कृप्या यह कीमत देखें, इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं, पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है, इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मिद छात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए देमो आजमाएं। पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है। एक बार शिक्षक मंजीकृत हो जाने के बाद, पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं। पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें। इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूं। पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वैब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता। WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं। तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले, एक्टिवेट लिंक पर ख्लिक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं, चयन करें, मेंबर पहुझ, अपनी मेल आईडी और पास्व को खोजें, जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, कर दोर लिए और पास्वर्ट से दोज़ें, जिनकी वेस्ट अपनीर कर वेशतर है, वेस्टरा फिर टापको शेला है, यजπάब झावराला है, वेस्टराइब क्यों आपको रहारा है, ँलिए यहां आपको मेलu आपको guy can उब 5 g झाल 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 झाल